हमारे YouTube channel Swara Unacademy classes पर। जैसा कि आप देख रहे हैं कि गणित कक्षा 10 की है Triangle, इसमें हम पढ़ेंगे आज क्वेश्चन नंबर 13, 14, 15 और 16। ये फोर क्वेश्चंस बचे थे, बाकी इसके पहले वीडियोस में सॉल्व किए जा चुके हैं। तो आइए सॉल्व करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपने सब्सक्राइब चैनल को नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों तक भी इसे शेयर कर दीजिए। इसके लिए क्वेश्चन नंबर 13 में देखिए क्या दिया गया है कि क्वेश्चन नंबर 13 में एक कहा गया है कि एक Triangle है ए बी सी, यानी एक Triangle हमारे पास क्या है ए बी सी है, और जिसकी भुजा बी सी पर एक बिंदु डी इस प्रकार स्थित है कि ए डी इस प्रकार डी स्थित है, यानी बी सी पर मान लीजिए यहाँ पर कोई एक डी जो है उपस्थित है, यानी बिंदु स्थित है, तो A D C, A D C इधर का Triangle, इस साइड का Triangle की बात करते हैं, इक्वल टू क्या है हमारे पास B A C, B A C यानी यहाँ का और एक ये, दोनों एंगल इक्वल हैं। दर्शाइए कि C A square equal to C B and C D, ये चीज़ है यहाँ पर। तो इसको हमें सिद्ध करना है यानी प्रूफ करना। तो आइए इसको हम क्वेश्चन आप समझ गए हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो आइए देखें, सबसे पहले हम यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम बनाने की कोशिश करते हैं। ये इस तरीके से एक हमने डायग्राम बनाया, इसको देखिए यहाँ हमने एक डायग्राम बनाया और इस डायग्राम को लिखा ए, यहाँ ये बी लिखा, ये सी लिखा और ये डी है। इन्होंने कहा कि इसमें कोण ये वाला और ये कोण इक्वल है। यहाँ पर कोण जो हमारे पास इक्वल इन्होंने बताया बी ए सी, यानी बी ए सी कंप्लीट कोण है यहाँ पर, ये इक्वल है। अब देखिए इन्होंने कहा कि जो हमें गिवन है, गिवन जो है उस गिवन के बारे में बताया कि जो कोण A D C equal to कोण बी ए सी बराबर दिया गया है। तो हम इसमें क्या कर सकते हैं कि कोण Triangle ए बी सी और कौन सा ले सकते हैं दूसरा, यानी ए डी सी, हमने दोनों ले लिया। देखिए एक हमने ए बी सी कंप्लीट ले लिया, एक ए डी सी ले लिया, यानी इधर का ये Triangle हमने ले लिया। अब देखिए इसमें क्या है, हमें जो कोण ऊपर दिया गया था वो हमने कहा कि A D C equal to कोण बी ए सी हमें क्या है गिवन है, ये हमें गिवन है। और देखिए कोण बी सी ए, कोण बी सी ए यानी ये वाला कोण जो है वो दोनों में है, बी सी ए, यानी ये क्या हो जाएगा, ये कॉमन हो जाएगा।
ये कॉमन हो जाएगा, ये यहाँ कॉमन हो जाएगा, तो इसकी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ जब ये कॉमन हो गया तो आगे आप देखिए, आगे वाले में क्या मिलेगा आपको, जैसे हमने लिखा कि ये कॉमन हो जाएगा, तो जब कॉमन हो जाएगा तो दो एंगल आपको मिल गए। तो जब दो एंगल मिल गए तो आप क्या लिख सकते हो यहाँ, यहाँ आप जैसे कॉमन हो गए तो आप लिख दोगे यहाँ पर ए एन ए समरूपता, समरूपता से सिद्ध हो जाता है। तो क्या हो जाएगा, Triangle बी ए सी समरूप हो जाएंगे Triangle ए डी सी दोनों। अब जब ये Triangle समरूप हो जाएंगे तो हम देख सकते हैं कि जो हमारे पास Triangle है, फिर से देखो Triangle आपको दिखाते हैं, ये Triangle था इस तरीके से, ये ए था, ये बी था, ये सी और ये डी। अब आप इसमें देखिए हमने जो दोनों लिए हैं उसमें हम क्या लिख सकते हैं, देखिए सी ए, तो हमने सबसे पहले सी ए लिखा, सी ए आया और नीचे जैसे सी ए आया तो ये सी ए यहाँ पर ए सी आया, ऐसे ही यहाँ पर आपको दिख सकता है आप सी डी लिखेंगे, यानी यहाँ पर क्या लिखेंगे, सी डी लिखेंगे इक्वल टू अगले वाले स्टेप में आपने लिखा सी बी, तो यहाँ नीचे क्या लिखेंगे, सी ए लिखेंगे। अब देखिए जैसे ही वज्र गुणन यानी कैंची का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इसका करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मल्टीप्लाई करने पर मिलेगा C A multiplied by C A equal to C B multiplied by C D, यहाँ हुआ। तो इसको आप लिख देंगे सी ए का होल स्क्वायर और ये C B multiplied by C D, ये प्रूफ हो जाता है इस प्रकार क्वेश्चन। अब आइए अगले वाले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 में। क्वेश्चन नंबर 14 में देखिए आपको दिया गया है कि एक Triangle है आपके पास ए बी सी, एक Triangle है ए बी सी जिसकी भुजा ए बी ए सी तथा माध्यिका ए डी है, यानी इस प्रकार का एक Triangle है ए बी एंड सी, इसकी माध्यिका यहाँ पर जो आपको दी गई है, तो इस माध्यिका को हमें यहाँ पर समझना है। यह माध्यिका जो हमको दी गई है वो क्या है, ए डी है, ये ए डी दी गई है। अब उन्होंने कहा एक अन्य त्रिभुज की भुजाएं पी क्यू और पी आर तथा माध्यिका पी एम, इसी प्रकार एक त्रिभुज और बना लीजिए आप पी क्यू आर, इसकी माध्यिका पी एम कर दीजिए, के रूप में क्रमशः समानुपाती हैं। दर्शाइए कि ये दोनों त्रिभुज जो है क्या है, समरूप हैं। दोनों त्रिभुजों को हमें समरूप दिखाना है। तो आइए देखते हैं आप जो चीज़ें बताई गई हैं। तो सबसे पहले हम त्रिभुज बना लेते हैं। त्रिभुज हमने आपको बना के दिखा दिया है। अब आप लिख सकते हैं यहाँ पर त्रिभुज जो तो दो त्रिभुज हमने लिखे हैं उसमें क्या है, एक ए बी सी है और दूसरा कौन सा त्रिभुज है, त्रिभुज पी क्यू आर है। इसमें आपको क्या मिलेगा, इस वाले में आपको मिल जाएगा ए डी और पी एम क्रमशः भुजाओं बी सी और क्यू आर के संगत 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 माध्यिकाएं माध्यिकाएं आपको दी गई हैं, माध्यिकाएं हैं। यहाँ पर क्या है, ये आपके पास Triangle है, कौन सा, पी क्यू आर है। इसी तरीके से दूसरा वाला कौन सा है, ये एम हो जाएगा। दूसरा है एक त्रिभुज ए बी सी और यहाँ पर क्या है, डी है। अब एक एक करके हम यहाँ लिखेंगे तो देखिए यहाँ क्या है, A B divided by P Q equal to half A C divided by half P R equal to A D divided by P M. ये चीज़ आपके पास आ जाएगी। अब देखिए हाफ ए सी का मतलब क्या है, हाफ ए सी का मतलब है, हाफ ए सी आप लिखेंगे तो इसको हम क्या लिख देंगे, हाफ ए सी को हम आप यहाँ पर half A C P R, आप यहाँ हाफ ए सी नहीं है, यहाँ हाफ बी सी है यहाँ, और इस चित्र के अनुसार हाफ बी सी और half Q R, Q R है। ये, ये बी सी है यहाँ पर और ये क्यू आर है। जब आप इन दोनों को लिखेंगे यहाँ पर तो आपको क्या मिल जाएगा, half A B divided by डिवाइडेड बाई जो मिलेगा आपको पी क्यू मिला। इसके बाद हाफ बी सी की जगह पर आप क्या लिख दोगे, हाफ बी डी लिख सकते हो, और वहाँ क्यू आर की जगह पर क्यू एम लिख सकते हो आप, half equal to A D तो आपके पास है ऊपर, और यहाँ पी एम ये माध्यिकाएँ हैं। इसी प्रकार आप लिख दोगे A B divided by P Q same, और दूसरा पार्ट आप लिख सकते हो उसी तरीके से ए सी के टर्म में P R equal to A D and P M, ये हो जाएगा इस प्रकार। तो यहाँ पर जब हो जाएगा तो इसे आप लिख दोगे कि ये जो दोनों हमारे Triangle हैं, या यहाँ क्या लिख दोगे, ए बी हो गया, ए सी हो गया और ए डी हो गया, या आप बी सी कंप्लीट लिख सकते हो, बी सी डिवाइडेड बाई हमारे पास क्या है, B C divided by Q R भी हो जाएगा, क्यू आर भी हो जाएगा। तो इस आधार पर आप क्या लिख दोगे, जहाँ लिख दोगे कि triangle A B D similar हो जाएगा किसके, पी क्यू एम के। ये हमारे समीकरण फर्स्ट के अनुसार हो जाएगा। यहाँ समरूपता कौन सी आएगी, ट्रिपल एस, सिमिलरिटी के कारण समरूपता यहाँ हम लिख देंगे। तो ये चीज़ संगत कोण समान हो जाएंगे। अब इसके देखिए क्या हो जाएगा, इस वजह से इसके संगत कोण जो होंगे, संगत कोण समान हो जाएंगे, समान होंगे, होंगे, समान होंगे। तो इस प्रकार अब हम लिख सकते हैं इसमें कि कोण A B D equal to कोण पी क्यू एम, इस प्रकार कोण A B C equal to कोण पी क्यू आर, ये आपको यहाँ मिल जाएगा। इसी प्रकार कोण ए बी सी आपको क्या मिलेगा, Triangle ए बी सी और Triangle पी क्यू आर, ये मिल जाएगा यहाँ पर। अब इन दोनों की वजह से जो ये Triangle हमने कंसीडर किए दोनों, उन कंसीडर Triangle में क्या मिल जाएगा, triangle A B C equal to P Q R, ये समीकरण दो से तो हम लिख देंगे A B divided by P Q equal to B C divided by Q R.
यहाँ पर एक एंगल मिल गया, दो साइड्स इक्वल हमें मिल गई, तो इस वजह से यहाँ क्या मिल जाएगा, एस ए एस सिमिलरिटी हमें मिल जाएगी। यहाँ पर A A S A S similarity की वजह से क्या हो जाएगा कि ये Triangle जो है ए बी सी सिमिलर हो जाएंगे Triangle पी क्यू आर के। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला है, देखिए क्वेश्चन नंबर अगले में क्या है, कहा गया कि लंबाई 6 मीटर वाले एक ऊर्ध्वाधर स्तंभ, 6 मीटर ऊर्ध्वाधर वाले हमने लिख बना दिया। फिर उन्होंने कहा कि स्तंभ की भूमि की छाया लंबाई 4 मीटर, तो ये छाया इस तरीके से 4 मीटर यहाँ पर बन जाएगी। तो ये कुछ इस तरीके का एक Triangle बन जाएगा, यानी ए बी एंड सी। उन्होंने बताया कि जबकि उसी समय एक मीनार की छाया की लंबाई 28 मीटर है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखो उसी बगल उससे बड़ा, तो अब इस मीनार की हमें ऊंचाई नहीं पता, लेकिन इसकी परछाई की पता है लंबाई कितनी है 28। तो ये दोनों सिमिलर पहले सिद्ध करना पड़ेगा और ये हाइट हमें निकालनी पड़ेगी, ये कार्य इसमें करना पड़ेगा। तो पहले हमको क्या करना है, दोनों ट्रायंगल्स को हमें सिमिलर करना पड़ेगा। ये क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है, 15 क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन नंबर 15 है। तो हमने सबसे पहले एक Triangle ये बनाया, यहाँ 6 और ये 4 है। इसी तरीके से एक दूसरा बनाया इन्होंने, इन्होंने कहा कि ये एच मान लीजिए और ये 28 मान लीजिए, ये हमारा ए बी एंड सी हो गया। और उसी प्रकार यहाँ आप डी ई एफ मान लीजिए, ये हमारा डी हो गया, ये हमारा ई हो गया और ये हमारा एफ हो गया। ये चीज़ हो गई। अब यहाँ जो है हमें सिद्ध करना पड़ेगा। तो माना समकोण जो हमारे पास क्या है, समकोण जो त्रिभुज है वो ए बी सी है। तो इसमें हम मान लेंगे कि जो ऊंचाइयां हैं, यानी ए बी जो हमको दिया गया है, ए बी जो दिया गया है वो हमको 6 मीटर दिया गया है, और बी सी जो दिया गया है वो कितना दिया गया है, 4 मीटर दिया गया है। इसी प्रकार दूसरे वाले में डी ई की अगर हम बात करते हैं तो ये हमें एच हमने माना है एच मीटर, और जो हमारे पास ई एफ है, ई एफ, ई एफ है वो 28 मीटर है। ये दोनों चीज़ें हैं। अब हम इनकी सिमिलरिटी इनकी सिद्ध कर देते हैं। तो Triangle ए बी सी और Triangle D E F. आप दोनों डायग्राम देख चुके हैं तो उसमें आप देखेंगे कि कोण बी इक्वल टू कोण ई है और ये कितने हैं, समकोण हैं, तो ये 90 डिग्री के हैं। और आप जानते हैं कि 90 डिग्री के कोण है तथा कोण ए बराबर कोण डी। हम यहाँ पर लिखेंगे कि कोण ए बराबर कोण डी है, कोण ए बराबर कोण डी। तो इस वजह से ये ए ए सिमिलरिटी की वजह से समरूपता के कारण सिद्ध हो जाएगा कि ये दोनों जो हमारे होंगे यानी त्रिभुज ए बी सी सिमिलर हो जाएंगे Triangle D E F के हो जाएंगे। और जैसे ही सिमिलर हो जाएंगे तो हम लिख सकते हैं A B divided by D E equal to B C divided by E F. जैसे हमने यह लिखा तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिलेगा six divided by H equal to four divided by twenty eight. Cross multiplication करेंगे तो जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, सिक्स यानी एच इक्वल टू एच चाहिए आपको, H equal to six multiplied by twenty eight divided by four, तो फोर से डिवाइड कर दीजिए, सेवन आया और सात छः बयालीस हो गया, यानी एच इक्वल टू आपको कितना मिल गया, बयालीस मीटर। इसकी ऊंचाई, मीनार की जो अभीष्ट ऊंचाई होगी वो कितनी हो जाएगी, बयालीस मीटर हो जाएगी। आप चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा देखिए क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है, अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि ए डी, यहाँ जो हमारे पास है ए डी और पी एम त्रिभुजों में ए बी सी और पी क्यू आर की क्रमशः माध्यिकाएं हैं, यानी एक त्रिभुज ये है और एक त्रिभुज ये है। तो इसकी दोनों जो माध्यिकाएं हैं वो एक की डी है यानी ए डी और एक हमारी कौन सी है, पी एम है। ए बी सी मान लीजिए, पी क्यू आर मान लीजिए। जबकि त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर जो हमारे हैं ये सिमिलर हैं, तो सिद्ध कीजिए कि ए बी बटे पी क्यू यानी ए बी बटे पी क्यू और ए डी यानी ये माध्यिका बटे पी एम। इस तरीके का सवाल पहले हम थोड़ा सा कर चुके हैं, बिल्कुल उसी की हिंट लेते हुए इसको भी हम सॉल्व करेंगे। तो आपकी सवाल डायग्राम समझ में आ गया कि किस प्रकार डायग्राम यहाँ बनेगा। तो हमें जो प्राप्त है वो क्या है, ए बी सी सिमिलर हैं Triangle पी क्यू आर के, और जो बी सी यानी कहने का मतलब बी डी यहाँ पर जो आ रहा है ए डी तथा पी एम क्या है, माध्यिका है, हमारी क्या है, माध्यिकाएं हैं। ये चीज़ आपकी, आपको पता है। तो यहाँ पर जब दोनों सिमिलर हैं तो ये चीज़ हम यहाँ लिख सकते हैं इसको देख के कि A B divided by P Q लिखा जा सकता है equal to B C divided by Q R लिखा जा सकता है। इसी प्रकार C A divided by R P लिखा जा सकता है। यानी जब हमने ये चीज़ें लिख दी, ये समानुपात लिख दिया, इसके भुजाओं को समानुपाती कर दिया, तो इनके कोण भी, संगत कोण भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। यानी कोण ए इक्वल टू कोण पी, इसी तरीके से कोण बी इक्वल टू कोण क्यू, इस तरीके से कोण सी इक्वल टू कोण आर। देखिए कैसे, ये एक त्रिभुज है ए बी सी, दूसरा है ए, यहाँ पर क्या है पी क्यू आर। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर एक एम है, यहाँ क्या है डी है, ये चीज़ है हमारे पास। अब देखिए इन्होंने कहा कि कोण ए, तो कोण ए कोण पी के और कोण बी, तो कोण बी इक्वल टू कोण की के, क्यू के। फिर उसके बाद देखिए यहाँ क्या है कि कोण सी, सी कोण आर के जो है बराबर है, और बाकी हमारी ए डी और बटे जो है पी एम, ये हमारी क्या है, माध्यिकाएं हैं। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होंगी, डायग्राम आपके सामने बने हुए हैं। अब इसी के आगे हम लिखना है, ये समीकरण हमारी कौन सी हो जाएंगी, ये समीकरण टू हो जाएंगी, इसके बल पहले वाली थी। अब देखिए इसमें आगे क्या लिखना है, डायग्राम हमने हटाए और आप बना चुके हैं इसको, तो हम यहाँ लिख देंगे चूंकि, चूंकि ए डी और पी एम माध्यिकाएं हैं, माध्यिकाएं हैं, तो B C equal to two times बी डी आप लिख सकते हो। इसी प्रकार क्यू आर पूरी समीकरण लिखेंगे आप, तो देखिए टू टाइम्स क्यू एम लिख सकते हैं। कैसे, आप देखिए एक को हम समझा रहे हैं, यहाँ पर ए बी एंड सी है, ए माध्यिका है डी, तो आप बी सी यानी पूरी समी लाइन लिखना है तो उसको दो गुना बी डी के बराबर तो कर सकते हैं। अब आपके समझ में आ गया होगा ये जो बी डी है इसको दो गुना कर दीजिए तो इसके बराबर हो जाएगी। तो ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई यहाँ पर कि किस प्रकार हमने दोनों त्रिभुजों से क्यू आर को दो गुना जो है क्यू एम के बराबर लिखा है। अब देखिए यहाँ पर आगे क्या लिख सकते हैं, आगे इसी जगह पर चेंजेस कर देंगे। तो यहाँ हमने लिखा A B divided by P Q equal to two times B D divided by two times Q M equal to B D equal to Q M, यानी ये टू टू क्या हो गया आपका डिवाइड हो गया। अब इस प्रकार जब ऐसा बन जाएगा तो आप लिख सकते हो कि कोण बी इक्वल टू कोण क्यू, तो हम क्या लिख सकते हैं कि कोण A B D equal to कोण पी क्यू एम। देखिए कैसे ये चीज त्रिभुज ए बी सी है यहाँ पर, देखिए अब यहाँ ये हमारा डी था, इसी तरीके से यहाँ पर आप देखिए ये पी क्यू आर था और ये एम था। अब यहाँ आप क्या चेंजेस कर देख सकते हैं, ए बी डी, देखिए ए से चले बी चले और ये डी, इसी प्रकार पी क्यू एम, यानी इतने त्रिभुज की हम बात कर रहे हैं, यहाँ भी हम इस त्रिभुज की ही बात कर रहे हैं। तो ये चीज़ प्रूफ हो गई। अब दो हमको क्या मिल गए, दो कोण, यहाँ पर एक कोण और दो भुजाएं हमको बराबर मिल गई। तो हम लिख देंगे कि उपरोक्त समीकरणों की सहायता से triangle A B D similar हो जाएगा Triangle P Q M के, और किसकी वजह से, एस ए एस सिमिलरिटी की वजह से, समरूपता के कारण। तो इनकी संगत भुजाएं जो होंगी वो भी समानुपाती हो जाएंगी, तो ए बी बटे पी क्यू हो जाएगा और ए डी बटे क्या हो जाएगा, पी एम हो जाएगा। यही चीज़ हमें यहाँ पर सॉल्व करनी थी। तो ये इस प्रकार क्वेश्चन ये सॉल्व हो जाते हैं। देखिए अब आगे जो आपको पढ़ना है उसमें पढ़ना है समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल के बारे में, यानी हम जो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे त्रिभुजों के क्षेत्रफल के बारे में। यहाँ एरियाज निकालेंगे इसके और वो भी इसी के बेसिस पर। तो यानी अगली हमारी एक्सरसाइज होगी, जो अगली एक्सरसाइज होगी वो होगी 6.4।
को हम सॉल्व करेंगे अगले वीडियो में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सवालों के साथ। आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।